आज तक सबसे महगा डिवोश लगव 57 क्रोड रुपे में हुआ है जिसे की हिस्टरिक सबसे महगा तलाग माना जाता है यह तलाग कब और किसके बीच हुआ सब कुछ बताते हैं आपको आज किस वीडियो में दोस्तो वीडियो शुरू करने पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सबस्क्राइब जरूर कर दे दोस्तो दुबाई के रूलर सेक मुहमंद बिन रासिदुल मक्तूम को को नहीं जानता दोस्तों हम आपको बता दे कि ये दुबाई के रूलर के नाम से ही जाने जाते हैं जो कि दुबाई के वोईस प्रेजिडेंट होने के साथ साथ प्राइम मिनिस्टर ही है और आपको यह भी बता दे कि इनकी संपत्ति कई बिलियन डॉलर की है जिनके लगवक 26 बच्चे हैं दोस्तो दुबाई के रूलर सेख मुहमन बिन रासिदुल मक्तुम की सबसे चोटी बीवी का नाम प्रिंसिस हया था और प्रिंसिस हया को सेख मुहमन बिन रासिदुल मक्तुम दूसरी आधिकारिक पत्नी मानते थे दोस्त इनके साथी सन 2004 में हुई थी इसके बाद उनको दो बच्चे हुए जिनका नाम सेख जलीला और सेख जायत था और दोस्तो सब ठीक ठाकी चला था कि सन 2019 में यह अपने बच्चों को छोड़ कर यूके चली गई और सन 2019 में दुबाई के रूलर की पतनी ने यूके के एक कोर्ट में तलाकी अरजी डाल दी और इस अरजी में लगवग एक बिलियन पॉंड की मांग की जोकी इंडियन रूपीस में लगवग दस हजार चार सो करोड रूपे थी और यह के एक लगवग दो साल के बाद पूरा हुआ और दुबाई के रूलर पर यूके कोर्ट ने 550 मिलियन पॉंड का जुर्माना लगा दिया जोकी इंडियन रूपीस में 57 करोड रूपे था और यह पैसा उन्होंने बिना किसी विचार के ही दे दिया दोस्तो हम आपको बता दे कि साहरू खान की नेट वर्थ आर तक लगवग 6,000 करोड रूपे हुई है और दुबाई के रूलर ने 57 करोड रूपे बिना किसी जिज़क के दे दिया तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि दुआई के रूलर कितने ज़्यादा रहिश है और दोस्तों सेखा महरा जो कि सेख मुहमन बिन रासिदुल मक्तूम की सबसे प्यारी बेटी है उनका भी तलाग इसी महीने हुआ है और उसकी वीडियो भी हमारे चैनल पर आपको मिल जाएगी चैनल को विजिट करके वीडियो को जरूर देखे और दोस्तों इस सबसे महंगे डिवोस पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट करके जरूर बताएं और ऐसी और इंट्रस्टिंग वीडियो इसके लिए वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सबस्क्राइब करना ना भूले धन्यवाद मिलते हैं अगली वीडियो में